हेलो दोस्तों, आज के इस video में मैं बताने जा रहा हूँ कि आप multimeter से कैसे पार्ट्स को चेक कर सकते हो। ये एक Manual multimeter है जिसका हमने एक प्रॉब कॉमन पे लगाया और दूसरा प्रॉब टेन के पे लगाया है। इससे पहले इसमें एक वॉल्यूम लगा हुआ रहता है। सबसे पहले आप मीटर को सेट कर लो ताकि आपको जो भी इसका रिजल्ट आए वो अच्छे से आपको ये टेस्टिंग रिजल्ट ये अच्छे से दे सके, यानी टेस्टिंग आउटपुट ये अच्छे से दे सके। तो ये देखिए, मीटर को सबसे पहले सेट करना है। ये देखो सेट कर लेना है। आपका कांटा जो है multimeter का वो पूरा डाउन नहीं होना चाहिए। ये हमने मीटर को सेट कर दिया। अब देखिए आज मैं कुछ पार्ट्स चेक करूंगा जिसमें डायोड है, कंडेंसर है, पीएफ है और ट्रांजिस्टर है। तो ये देखो, कभी भी आप कंडेंसर दोस्तों चेक करोगे तो कंडेंसर के दोनों पिन पे एक बार अगर आप प्रॉब लगाते हो तो सडनली कांटा उठेगा और फिर डाउन हो जाएगा, क्योंकि कंडेंसर एक बार चार्ज होगी और धीरे धीरे करके डिस्चार्ज होगी। यदि ऐसा नहीं होता है तो इसका मतलब है कि वो कंडेंसर ख़राब है। पीएफ कभी भी कोई भी अच्छा पीएफ में कोई भी कंटिन्यूटी नहीं शो करेगा, यानी कुछ भी शो नहीं करेगा दोस्तों। पीएफ अच्छा यदि है तो शो नहीं करेगा और अगर अच्छा नहीं है तो फिर शो करेगा, यानी अगर कांटा उठ गया इसका मतलब है पीएफ ख़राब है। मोस्टली पीएफ 99.9% पीएफ का टेस्टिंग ऐसे ही होता है। ये देखो, मैं एक दूसरा कंडेंसर ले रहा हूँ, 1000 माइक्रोफैराड 16 वोल्ट का है। तो ये देखो, ये भी सडनली इसका मीटर का कांटा उठा और ये धीरे धीरे डाउन हो जाएगा। आपको पेशेंस के साथ दोनों प्रॉप को टच करके रखना है, काफ़ी टाइम लग जाता है इसको वापस आने में। ये देखो, ये काफ़ी धीरे धीरे वापस आती है क्योंकि कंडेंसर जैसे जैसे डिस्चार्ज होगा वैसे वैसे ये डाउन होता चला जाएगा। ये देखो, ये धीरे धीरे डाउन होते चली जा रही है। ये पूरा जीरो पे आ जाएगा दोस्तों। आपको इसमें अप्रॉक्स एक मिनट तक लग जाता है। और अगर कंडेंसर जितना ज़्यादा माइक्रोफैराड का होगा, मीटर का कांटा वापस आने में उतना ही ज़्यादा टाइम लगेगा। यदि हम सैंतालीस सौ माइक्रोफैराड का कंडेंसर को चेक करेंगे तो एक मिनट से ज़्यादा ही लग जाएगा मीटर को पूरा वापस आने में। और ये एक सिक्स एम्पेयर का डायोड देख लो। डायोड का एक साइड जो वाइट कलर है वो प्लस है और जो प्लेन साइड है वो माइनस है। आपको प्रॉप भी ऐसे ही लगानी है। ये देखो, अगर मीटर उठ गया तो इसका मतलब है कि डायोड अच्छा है, बट अब भी कंफर्म नहीं होगा, आपको प्रॉप चेंज करना है। और अगर नहीं उठा इसका मतलब है कि ये डायोड सही है। सारे डायोड ऐसे ही होते हैं। ये देखो चा, चार हज़ार सात डायोड मैं चेक कर रहा हूँ, ये एक एम्पेयर की डायोड है। ये देखो एक साइड से उठ गया, यानी प्लस साइड प्लस प्रॉब और माइनस साइड माइनस प्रॉब हमने लगाया। और यही जैसे ही हम प्रॉब को उल्टा करते हैं कांटा नहीं उठना चाहिए। ये देखो चौवन सौ दो डायोड है ये, ये भी सेम है, सेम टाइप से चेक हो रही है ये भी। और ये चौवन सौ दो डायोड ये भी है, ये भी सेम टाइप से ही चेक होगी दोस्तों।
ये एक 148 रेजिस्टेंस है, चलिए इसको टेस्ट करते हैं। रेजिस्टेंस दोस्तों दो डा-, दो डायोड के कॉम्बिनेशन को मिला के बनाया जाता है, यानी डबल सेमीकंडक्टर से बनाया जाता है। तो ये देखो इसमें एक बेस, एक कलेक्टर, एक इमीटर होती है। तो बेस पर जब हम प्रॉब लगाएंगे तो कलेक्टर और इमीटर पे कांटा शो करेगा। और अगर दोस्तों आपको ये टेस्टिंग समझ में नहीं आई है तो आप हमें कमेंट में लिख देना, मैं ये ट्रांजिस्टर चेकिंग पे एक अलग से वीडियो बना दूंगा, क्योंकि ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर चेकिंग थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होती है। क्योंकि ट्रांजिस्टर दो टाइप का होता है, पीएनपी और एनपीएन, यानी NPN for PNP for positive negative positive और NPN for negative positive positive, यानी इसमें दो पॉजिटिव पिन होते हैं, एक निगेटिव पिन होती है। सबसे पहले इसको थोड़ा सा घिस लेते हैं, ट्विस्ट कर लेते हैं इसको। तो ये देखो इसमें सबसे पहले हमें बेस पिन खोजना है कि कौन सा बेस पिन है। वो जो बेस पिन रहेगा उस पर हमें कांटा रखना है और फिर दोनों जो लेग बचेंगे उसमें हमारा मीटर उठेगा। ये देखो एक पे अब प्रॉप को चेंज करेंगे, यदि इस साइड से भी कांटा उठ गया इसका मतलब है कि ये ट्रांजिस्टर ख़राब है और ये ट्रांजिस्टर ख़राब है दोस्तों। तो ये देखो एक साइड से उठ रहा है और सेकंड साइड से जब हम प्रॉप को सटा रहे हैं तो ये साइड से भी उठ रहा है और झटके के साथ कभी भी नहीं उठेगा ट्रांजिस्टर। जब भी हम चेक करेंगे तो multimeter का कांटा जो है झटके के साथ नहीं उठेगा। झटके के साथ यदि उठेगा तो इसका मतलब है 50% तो ऐसे ही पता चल जाता है कि ख़राब है। और अगर आपको काम या टेस्टिंग के दौरान यदि एक्सपीरियंस हो जाती है तो आप ऐसे भी जान जाओगे, एक ही पिन सटाने से आपको पता चल जाएगा। यदि मीटर झटके के साथ पूरा उठती है तो ट्रांजिस्टर ख़राब होने के चांसेस होते हैं। इसमें ये देखो बेस का पता चल गया है, यानी उस साइड वाला एक पिन हमारा बेस है और इस साइड का दो कलेक्टर और इमीटर है। तो अब इस साइड से चेक करते हैं, यदि इस साइड से भी मीटर उठ गया इसका मतलब है ये ट्रांजिस्टर ख़राब है, बट नहीं उठ रहा है। ये देखो एक साइड से जब हमने लाल लाल प्रॉप को इस पे रखा था तो ये उठ रहा था, जैसे ये देखो हम फिर से एक बार दिखा रहे हैं, ये देखो ये उठा और ये ये टेन के तक ही जाएगा दोस्तों, पूरा मीटर भी नहीं उठता है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगा। यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, शेयर करो, और अगर आपको समझ में नहीं आया तो मैं टेस्टिंग पे और एक वीडियो बना दूंगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद।